ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यो वाचिंग रेस्ल चैटर्स यह करने वाला एफेक्ट मैं आपको पास्ट में काफे सरी अप्डेट्स दी हैं लेकिन इस वीडियो में आपको काफे कुछ असा डीटेल में एक्स्प्रेइन करने वाला हूँ जो कि आपको अंदर की बाते भी बताएगा क्या रेस्ल में 36 हो सकती है एक बिल्कुल खाली स्ट देखने का मौका मिलता अपनी आखों के सामने वहाँ पर एक दूसरे को हग करते हैं हैंडशेक करते हैं सारी चीज़े होती हैं लेकिन डबल लबली ने सारे इवेंट्स के लिए नो टचिंग पॉलिसी कर दी है मतलब की जो फैंसे वो सूपर स्टार्स को हग नहीं कर सकते ह उनसे कोई ऐसा फिस्ट बंप उफर कर रहे हैं लेकिन इसके लावा जादा कुछ नहीं हो रहा और वो भी वो सूपर स्टार्स जो की बच्चों को देख रहे हैं या फिर वो चाहते हैं कि वो निराश ना हो लेकिन डबल लबली ने यहाँ पर जो है ऐसी रेस्टिक्शन ल लगी तो हो सकता है कि वो पर स्टाफ है या फिर सूपर स्टार्स इन चीज़ों से घिट जायें और यह तो ऐसी थिंग है जो के कोई भी होते वे नहीं देखने चाहेगा तो काफी अच्छी बात है कि डबल लबली ऐसी पॉलिसी ला रही है इसके लग गाईस अकर मैं आप काफ़ सरे employees को घरों से काम करने के लिए बोल दिया है ताकि आगे जाकर कभी situation आती है जहां पर जो employees है वो साथ में काम नहीं कर सकते हैं उनको घर से काम करना है तो WWE उस चीज के लिए पहले से प्रिपेर रहे और उनको उस समय कोई भी problem ना हो तो आप लोग इन सबी चीजों क को देखकर अच्छे समझ सकते हो कि WWE चीजों को काफ़ी जादा सीरिसली ले रही है और वह किसी भी आने वाली चीज से निपटने के लिए पहले से अपने आपको प्रिपेर करना चाहती है गाइस अगर मैं आपको राइबैक के थौट्स बताओं इस सारी situation को लेकर जिन्हो बढ़ी तिंग है वो बिजनेस के इसाफ से काफे ज़दे इंपक्त डालती है लेकिन उससे भी जादा जो तिंग है वह रेसलेर्स को प्रोटेक करना क्योंकि कि किसी भी क्यूमत पर जो डॉबली वाले हो खुद भी नहीं चाहें कि उनके जो रेसलर्स हैं वो किसी भी तरी सिरीज होता रॉयल रंबल होता है फिर समर स्लैम होता तो भी हम लोग मान सकते थे कि यह कैंसल हो जाया तो क्या होगा कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन यहां पर बड़ी तिंग यह है कि विन सुक मैं के हाथ में भी कुछ नहीं है अगर आपने मेरी सारी वीडियो को फॉल मिल जाएगी बड़ गईज यहां पर एक जो मैं आपको बड़ी तिंग बताना चाहूंगा वो यह है कि अब सवाल यहां पर यह भी उट रहे है कि क्या रैसल मीने थर्टिस्टिक्स डेबल लोबी एक एंप्टी स्टेडियम के अंदर करवा सकती है अब खाली स्टेडियम म रैसल मीने करवाने से क्या फायदा है तो यहां पर फायदे वाली बात यह है कि जो सूपर स्टार्स हैं वो सिर्फ अकेले खुद में ही परफॉर्म करेंगे मतलब वहाँ पर जो फैंस हैं वो नहीं आने वाले और इससे हो गई कि जब एक सांथ लोग इखटे नहीं होंगे तो वायरस के स्प्रेड होने के चांसे भी नहीं होंगे तो ऐसे में रैसल मीने हो तो जाएगी लेकिन वहाँ पर फैंस मौजूद नहीं होंगे लेकिन क्या डबलोबली इस वाले आईडे की तरफ बढ़ सकती है तो यहां पर जो लोकल टैंपा के रिपोर्टर हैं उन्हों सूपरस्टार्स को सपोर्ट करते हैं उनका एंकरेज करते हैं तो अगर वहाँ पर एक भी फैन नहीं होता तो यह काफी वीर्ड फिंग लगेगी देखने के लिए बट अगर डबलोबली के पास कोई आप्शन नहीं बसता है तो हो सकता है इस वाली डारेक्शन की तरफ देखा जाए तो आज से पहले तो कोरोना वाइरस भी नहीं आया था तो कह सकते हैं इस बात की पॉस्पिलिटी जरूर है और आपको पता भी होगा कि वर्ल के अंदर जितने भी स्पोर्ट्स इवेंट हैं आपको फुटबॉल के बारे में पता होगा कि वो एंप्टी स्टे अब हम अगर खुद टीवी के ओपर इस तिंग को देखेंगे तो हमें ही वह काफी वीर्ड लगेगा तो इमेजिन करो जो सूपरस्टार वहां पर रेसल करने की आजाता है तो चीज़े तो काफी गडबड हो जाएंगी बट अगर डिबलोवली के पास और कोई आप्शन ही करना पड़े और आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाए तो अभी फाइनल जिस पर वर्डिक्ट है वह आनी बाकी है जैसी वह आएगी वह आपको मैरे चैनल पर जरूर मिल जाएगी बट आप लोग कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को आन तकि आ झाल को मैरे चैनल